नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आज की वीडियो SSC MTS 2023 के जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि सभी कैंडिडेट्स ने यहाँ पर आंसर की देख चुके हैं। अब आंसर की देखने के बाद आज की वीडियो में मैं यहाँ पर आपको जो SSC MTS की रैंक, आपकी क्या रैंक है, वहीं यहाँ पर क्या safe score होने वाला है और क्या कट ऑफ रहने वाली है, आज की वीडियो में आपको बताऊँगा। पूरा यहाँ पर आपको लाइव चेक कर कर बताऊंगा जो SSC MTS की नॉर्मलाइजेशन रैंक को। वहीं यहाँ पर सबसे सटीक कट ऑफ आपको इस चैनल के माध्यम से बताई जाएगी, जो कि एक्सपर्ट एनालिसिस के द्वारा बनाई गई है। वहीं रिजल्ट कब तक आएगा वो भी आज की वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ, तो पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि SSC MTS से जुड़ी हर एक इन्फॉर्मेशन, हर एक अपडेट आपको हमारे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कर दी जाती है। जो भी इन्फॉर्मेशन अपडेट रहती है सबसे पहले हम आपके पास लेकर आते हैं, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, चैनल से जुड़ जाओ। अब सबसे पहले यहाँ पर मैं SSC MTS rank IQ normalisation इसको चेक करने के लिए आपको गूगल पर जाना है। गूगल पर आने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली सर्च कर लेना है हरियाणा जॉब्स। यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है हरियाणा जॉब्स। मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ, यहाँ पर मैंने सर्च करा है हरियाणा जॉब्स। अब यहाँ पर जैसे हरियाणा जॉब्स की यहाँ पर आपको साइट टॉप पर देखने को मिल जाएगी। इस वेबसाइट में यहाँ पर आपको इंटर हो जाना है। अब जैसे यहाँ पर आप इसमें इंटर हो गए तो वहीं यहाँ पर आपको देख सकते हो कि ऑल अपडेट्स के सेक्शन में यहाँ पर आपको देखना है और वहीं यहाँ पर आपको नीचे नीचे देखने को मिल जाएगा SSC MTS answer key and question paper PDF download with score card. यहाँ पर आपको इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को नीचे ही नीचे मिल जाएगा SSC MTS answer key 2023 notice, SSC MTS direct link, फिर SSC MTS score card link. यहाँ पर आपको स्कोर कार्ड की लिंक यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। सिंपल यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको आंसर की यूआरएल लिंक डालना है, इसमें जो फर्स्ट वाला सेक्शन है, और सेकंड वाले सेक्शन में यहाँ पर आपको एग्जाम सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर एग्जाम सेलेक्ट के ऑप्शन पर जाता हूँ तो यहाँ पर मेरे पास आ सकता है, देखो SSC MTS havaldar 2022 टीयर 1 का जो आप एग्जाम दे रहे हो, तो सिंपल यहाँ पर आपको ये सिलेक्ट कर लेना है। और फर्स्ट वाले जो सेक्शन है उसमें यहाँ पर आपको आपकी जो पीडीएफ है, जो आंसर की का पीडीएफ है, उसकी यूआरएल को यहाँ पर डाल देना है। अब जैसे मैं इसमें यहाँ पर डालता हूँ तो मैंने यहाँ पर इसमें लिंक यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसमें मैंने यहाँ पर ये फिल कर दी है और इसके बाद यहाँ पर मैंने जो अपना एग्ज़ाम है SSC MTS 2023 टीयर 1 को सिलेक्ट कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर मैं व्यू स्कोर के सेक्शन पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। तो आप जैसे ही क्लिक करते हो तो आपके सामने यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो पीडीएफ है यहाँ पर, जो यहाँ पर आपको स्कोर कार्ड है ये खुल चुका है, जिसमें यहाँ पर आपको टू सब्जेक्ट को देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन मतलब यहाँ पर आपको स्टार्टिंग के जो टू सब्जेक्ट है उसमें यहाँ पर आपको मिल रहेगा कि कितने आपने सही क्वेश्चन करे, कितने यहाँ पर आपने गलत करे और कितने अटेम्प्ट नहीं करे। तो जो फर्स्ट यहाँ पर देख सकते हो कि मैथमेटिक्स एबिलिटी और रीजनिंग का यहाँ पर कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इसमें इसके द्वारा कट ऑफ नहीं बनेगी। आपको चेक करना है आपकी किसके द्वारा, जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज दो का आपको यहाँ पर चेक करना है। अब यहाँ पर आपको चेक करना है आपके 86 यहाँ पर टोटल नंबर बन रहे और वहीं यहाँ पर आपकी यूआर रैंक आप देख सकते हो कि बारह हज़ार छः सौ अट्ठाईस में यहाँ पर आपकी आठ हज़ार चार सौ इकसठ की रैंक समथिंग बन रही, मतलब जिस बंदे की मैं यहाँ पर चेक कर रहा हूँ। ऐसे आप भी आपकी रैंक को चेक कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से, जो मैंने स्टेप बताई है। अब इसके बाद मैं यहाँ पर आपको कट ऑफ को लेकर बात करने वाला हूँ कि कट ऑफ क्या होने वाली है और वहीं यहाँ पर रिजल्ट डेट कब तक आ जाएगी। तो यहाँ पर मैं इसको लेकर बात करता हूँ। तो यहाँ पर वो मैं आपको बता देता हूँ कि जो अपना यहाँ पर जो सेशन वन हैगा उसमें क्या है कि न्यूमेरिकल मैथमेटिक्स एबिलिटी 20 क्वेश्चन है और जिनके नंबर क्या है 60 और 45 मिनट का सेक्शन है। मैं यहाँ पर reasoning ability and problem solving इसमें 20 क्वेश्चन है, आपके टोटल ऑफ क्वेश्चन 60 एंड 120 नंबर का यहाँ पर ये बन रहा है। बट मैं इस सेक्शन को कहूँगा तो इसका कोई मतलब नहीं है क्योंकि इसके द्वारा कट ऑफ नहीं बनने वाली है। इस दोनों सेक्शन को मिलाकर आपको टोटल 12 क्वेश्चन सही करने हैं, तो आप वो कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से, कोई सबने करे होंगे और इस सेक्शन का कोई भी महत्व नहीं है। सेक्शन आपका सेकंड ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, सेक्शन टू, जिसमें यहाँ पर आपको जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज के बेस पर यहाँ पर आपकी कट ऑफ बनने वाली है, जिसमें यहाँ पर आपको 25 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के रहेंगे और इंग्लिश में यहाँ पर आपके 25 रहेंगे। टोटल ऑफ क्वेश्चन मतलब टोटल नंबर आपके रहेंगे 150 नंबर का ये सेक्शन रहने वाला है। अब 150 नंबर में से आपको कितने अटेम्प्ट कर कर आप आए होंगे, कितने आपने अटेम्प्ट किए होंगे, क्या सेफ स्कोर रहेगा, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर एक मैंने यहाँ पर ये देख सकते हो कि यहाँ पर जो मेरे द्वारा मैंने लिखा गया है इसको यहाँ पर आप सिंपली देख सकते हो, जिसमें मैंने यहाँ पर जो कैटेगरीज वाइज यहाँ पर आपको डिनोटेड किया गया है, जिसमें यहाँ पर जनरल की आप सिंपली देख सकते हो कि 112 आपके नंबर आए हैं, मतलब ये सेकंड सेक्शन का बता रहा हूँ मैं, 150 में से अगर आपके 112 नंबर आएंगे तो समझ लीजिए कि आपका सिलेक्शन के चांसेज है। मैक्सिमम आप लेकर सक, चल सकते हैं 117 नंबर, मतलब 117 नंबर से अबव आपके नंबर है तो आपके चांसेस 100% है। और अगर आपके 112 से थोड़ा मामला ख़राब थोड़ा सा रह सकता है। वहीं यहाँ पर ओबीसी की मैं बात करूँ तो 107 आपकी मिनिमम हो सकती है, 113 यहाँ पर आपकी मैक्सिमम हो सकती है। एसटी की बात करूँ तो पिचासी मिनिमम हो सकती है और 90 यहाँ पर आपकी मैक्सिमम हो सकती है। सभी कैंडिडेट्स से एक बात बोलना चाहूँगा कि आप अपनी जो नंबर है उसको यहाँ पर आप कमेंट में ज़रूर बताएं क्या आपके नंबर रहे हैं, और आप इनको ज़रूर बताएं जिससे कि मुझे थोड़ा अंदाज़ा लग सके और मैं भी आपको बता सकूँ कि आपके सिलेक्शन के चांसेस है या नहीं है। तो एससी की मैं यहाँ पर बात करूँ तो पंचानवे आपकी मिनिमम हो सकती है और मैक्सिमम की बात करूँ तो हंड्रेड हो सकती है। ईडब्ल्यूएस की बात करूँ तो यहाँ पर आपको 103 मिनिमम हो सकती है और 106 यहाँ पर आपकी मैक्सिमम जो है जा सकती है, क्या कट ऑफ या सेफ स्कोर समझ लीजिए आप। वहीं यहाँ पर मैं कुछ प्रीवियस जो एग्ज़ाम है एसएससी सीजीएल के उसके बेस पर यहाँ पर आपको रिजल्ट डेट को लेकर भी मैं बात करता हूँ इस वीडियो में। तो रिजल्ट डेट को लेकर मैं बात करूँ तो आपका जैसे SSC CGL में एग्ज़ाम हुआ था, उसमें एग्ज़ाम डेट क्या थी अपनी 21 अप्रैल से लेकर 21 ग्यारह अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल तक। वहीं यहाँ पर आंसर की उन्होंने टू मई को मतलब 11 दिन बाद क्या कर दिया, आंसर की को रिलीज़ कर दिया। ऐसा ही इस एग्ज़ाम में हुआ है, आपको देख सकते हो कि अपने ट्वेंटी को यहाँ पर अपना एग्ज़ाम एंड हुआ था और वहीं यहाँ पर रिसेंटली ही आंसर की आ चुकी है। वहीं यहाँ पर आपको रिज़ल्ट को देख सकते हो कि रिज़ल्ट इन्होंने जो दो महीने बाद यहाँ पर रिज़ल्ट को जारी कर दिया गया था, मतलब रिज़ल्ट को दो महीने बाद ऐसा जारी कर दिया गया था। और वहीं यहाँ पर आप देख सकते हो कि बयालीस दिन बाद S S C C H S L के एग्ज़ाम में इन्होंने जारी कर दिया गया था। इसी बेस पर मैं S S C M T S की बात करूँ, इसी बेस पर मैं S S C M T S की बात करूँ तो S S C M T S का अपना यहाँ पर बीस समथिंग समझ लीजिए आप बीस जून को अपना एग्ज़ाम ख़त्म हुआ था, बीस जून 2023 को। और वहीं यहाँ पर आपकी आंसर की आ चुकी थी अट्ठाईस जून 2023 को, मतलब छः दिन बाद इन्होंने आंसर की को रिलीज़ कर दिया गया था, मतलब प्लस छः दिन का इन्होंने गैप लिया था। तो इसी बेस पर अगर मैं रिज़ल्ट को लेकर बात करूँ कि 28 जून को अपना आंसर की आई है, तो इसके समथिंग ज़्यादा, क्योंकि इस बार S S C M T S ज़्यादा समय नहीं लेगा, क्योंकि अगली वैकेंसी भी आ रही है, उसकी भी यहाँ पर आपको आ, समय मिलेगा। तो इस चक्कर में आपका जो रिज़ल्ट है वो जुलाई के फर्स्ट वीक में आ सकता है। जुलाई के फर्स्ट वीक में आपका रिज़ल्ट आ जाएगा, जुलाई के फर्स्ट वीक में आपका रिज़ल्ट आ जाएगा, मतलब एक जुलाई से समथिंग आठ जुलाई के बीच में आपका रिज़ल्ट आ सकता है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आप आपका स्कोर कार्ड देखिए और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए क्या नंबर है आपके। उस बेस पर मैं यहाँ पर सबकी कमेंट का पढ़ूंगा और उनका जवाब देने की कोशिश करूँगा कि आपका सिलेक्शन के चांसेस है या नहीं। वहीं यहाँ पर आप अपनी अगली वैकेंसी S S C M T S की उसके लिए प्रिपरेशन को अच्छे से स्ट्रॉन्ग करिए और चैनल से जुड़े रहिए हर एक अपडेट के लिए, क्योंकि S S C M T S से जुड़ी और आने वाली हर एक एस एस सी से जुड़ी अपडेट केवल आपको हमारे चैनल के माध्यम से दे दी जाती है, जो कि पूरी रियल एंड ऑथेंटिक रहती है। मिलते किसी न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ, तब तक ले जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और आने वाली हर एक अपडेट के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, सब्सक्राइब वाला बटन दबा दीजिए, क्योंकि जो भी बेल नोटिफिकेशन है आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो फटाफट से Government Result चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब वाला बटन दबा दीजिए, क्योंकि जो भी S S C M T S के रिगार्डिंग अपडेट रहती है वो हमारे चैनल के माध्यम से आपको दे दी जाती है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।